नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं राजकुमार सिंह आपको अपने YouTube channel class work let's build yourself में आपका स्वागत करता हूँ। हम लोग आज जो है एक नए टॉपिक रिमाइंडर थ्योरम स्टार्ट करेंगे। जैसा कि मैंने इसके पहले लेक्चर में, इसके पहले जो हुआ था उसमें मैंने बताया था कि ये आज ख़त्म हो चुका है डिविजिबिलिटी। आज जो है हम स्टार्ट करेंगे रिमाइंडर थ्योरम। रिमाइंडर थ्योरम की बात पहले बताने से पहले हम आपको ये बता दें, ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये गवर्नमेंट एग्जाम में अभी देखिए यूपी पुलिस की वैकेंसी आने वाली है, एक दो क्वेश्चन आपके कहीं नहीं गए जो रिमाइंडर थ्योरम से आएंगे, एकदम आप पक्का जान के समझिए। फिर उसके बाद यूपीएसआई का क्वेश्चन, वो भी ढाई हज़ार वैकेंसी का वो हुआ है आने का, वो भी आएगा। उसमें जो है रिमाइंडर थ्योरम दो क्वेश्चन एक क्वेश्चन आपको मिल ही जाएगा। और बाकी कितने भी लेखपाल हो, जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम यूपी के खास करके एग्जाम, आपको रिमाइंडर थ्योरम देखने को मिल जाएगा। तो आप इसको जो है ध्यान लगा के पढ़िएगा, जो समझ में ना आए आप कमेंट करें, आपका आ, समस्या का निदान किया जाएगा। हम आगे बढ़ें उससे पहले आज का विचार देख लेते हैं। आज का सुविचार क्या है कि हार वो सबक है जो आपको बेहतर होने का मौका देगी। हार को आप ऐसे मत लें कि आप जो है निराश हो जाएं, नहीं, हार हुई है, हार क्यों हुई उस पर आप विचार करें और उससे अच्छा करने का प्रयास करें, आप जो है सफल होंगे ज़रूर। ये रहा आज का विचार। चलिए आज का आज नई यूनिट के स्टार्ट हुआ, आज श्री गणेश करते हैं। आज देखिए टॉपिक का नाम है रिमाइंडर थ्योरम। ये जो है आपको यूपीएसआई मैंने जैसे बता बता दिया है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान लगा के पढ़िएगा। इसको हम जल्दी जल्दी करके बहुत जल्दी नहीं पढ़ाएंगे, आपको मैक्सिमम जो है क्वेश्चन देंगे जो कि प्रैक्टिस करने के लिए, और क्वेश्चन भी आपको थ्योरी भी समझाएंगे क्वेश्चन के माध्यम से, जिससे आपके दिमाग में जो है ये बैठ जाए। हम आगे बढ़ें उससे पहले जो है आज एक चीज़ जो आपको शुरुआत से देख रहे हैं, आ जाए कक्षा पाँच छः से आप स्टार्ट कर दिए होंगे देखना, उसको फार्मूले को दे, दे, देख लेते हैं कि भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेष। ये आप जो है बहुत पहले से समझते आए हैं हम, लेकिन अब आपको ये इसमें अप्लाई होगा, लेकिन अप्लाई करने का तरीका जो आपको कंफर्टेबल हो, जो एग्जाम में आप जल्दी लगा के आंसर निकाल सकें, वो आपको हम तरीका बताएंगे। अब देखिए भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेष। अब इंग्लिश वाले बच्चे क्या वो भी जान लें, नहीं तो वो कहेंगे हमें छोड़ दिए। ज़्यादा करके मैं इंग्लिश इसलिए नहीं टच करता हूँ कि यूपी गवर्नमेंट के एग्जाम में मैक्सिमम बच्चे जो होते हैं वो हिंदी मीडियम वाले होते हैं, तो थोड़ा सा इसलिए। बाकी अगर आपको समस्या हो कि नहीं इंग्लिश भी टच किया जाए तो करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन जो है इंग्लिश और हिंदी दोनों में रहता है, इसलिए मैं उसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों लगाता हूँ। देखिए फॉर्मूला क्या है कि भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेष, छोटा सा फॉर्मूला है। आज ये फॉर्मूला जो है पूरे क्लास में बहुत इंपॉर्टेंट रोल अपनाएगा।
और देखिए इंग्लिश वाले डिविडेंड इक्वल टू डिविजुअल और क्वाड्रेंट प्लस शेषफल, ये आपका हुआ। अब देखिए ये तो इस फॉर्मेशन में हो गया। अब इसको हम जनरल फॉर्मू बेस में देखते हैं जो आसानी से हम क्वेश्चन में अप्लाई कर सकें। अब देखिए भाज्य कहाँ पे होता है, ये होता है आपका भाज्य, ये होता है आपका भाजक, और ये होता है आपका भागफल, और यहाँ पे जो कुछ बच जाता है उसे कहते हैं शेषफल, रिमाइंडर। ठीक है, ये बात आप समझ गए होंगे। आइए इसको एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं, उस बेसिस पे आप आपको समझाते हैं। देखिए जैसे यहाँ की ले लीजिए सात और यहाँ से इसको डिवाइड करिए चार से, तो भाज्य कितना हुआ, सात हुआ, भाजक कितना हुआ, चार हुआ। चार एकम चार, चार में एक, एक बार ले जाइए, चार और तीन, ये आपका क्या हो गया, भाजक हो गया, ये आपका हो गया, ये हो गया आपका भाजक, ये हो गया आपका भाज्य, ये हो गया आपका भागफल, और ये आपका क्या हो गया, शेषफल। आप यहाँ तक बातें समझ गए होंगे। और मैं एक बार और आपको ये चीज़ बताना चाहूँगा कि आप इससे मत चलिएगा, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेष, हम आपको अप्लाई करना बताएंगे इसमें, जो आपको आसानी से, इसमें क्या होता है कंफ्यूजन हो जाता है, पहले आप यक्स मानेंगे फिर उसको निकालेंगे। मैं आपको तरीका बताऊंगा इसमें अप्लाई करने का। अभी तक अगर आप सीखे होंगे फॉर्मूले से इससे लगाना, तो आप देखिएगा, कंपैरिजन करिएगा, आपको लगेगा नहीं ये फॉर्मूला हमारे लिए ज़्यादा इस तरीके से यूज करना ज़्यादा जो है कंफर्टेबल है। ठीक है, अब यहाँ से आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ से लिख के बता दें, जैसे यहाँ पे सात हो गया, यही चीज़ हम अप्लाई पुट कर रहे हैं, कोई बड़ी बात नहीं। यहाँ एक बार ले गए, यहाँ कितनी बार गया चार, और यहाँ पे आ गया तीन। इससे हम क्या जाने, भाजक हमारा हो गया चार, भाज्य क्या हो गया सात, ये हो गया भागफल और ये हो गया शेषफल। यहाँ तक आप बात को क्लियरली समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ें, उससे पहले जो है एक छोटी सी बात और सीखेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन के माध्यम से, तब समझेंगे। एक छोटी सी बात है जो आपको समझ लेनी चाहिए यहीं पे, मुझे ऐसा लगता है, तो आप समझ लें। जब मास्टर कह रहा है समझो तो समझो, हो सकता है आपके लिए यहाँ समझना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, इसलिए तो कह रहे हैं मास्टर, समझो। अब देखिए एक कोई संख्या है, इसको स्टार पॉइंट बनाइए और पहले एक नोट पॉइंट करके इसको लिख लीजिए चीज़ें। ठीक है, अब मैं क्या बताना चाह रहा हूं कि पाँच बटे सात, पाँच बटे सात और इसके जो है भाग वाले फॉर्मू फॉर्मेशन मतलब सात और यहाँ पाँच है, आर ऐसे लिखिए या ऐसे लिखिए। अब हम कहते हैं कि आप बताइए इसमें शेषफल क्या होगा। क्या पूछ रहे हैं हम कि शेषफल, शेषफल। आप रिमाइंडर बता दीजिए क्या होगा। अच्छा, कोई ये ना समझे कि दोनों अलग अलग क्वेश्चन, एक ही क्वेश्चन है, लिखने का तरीका अलग है। हम आपसे पूछ लेते हैं शेषफल क्या होगा। देखिए पहले आप लोग दिमाग लगाइए, यहाँ पे हम आपको चार जो है ऑप्शन भी दे देते हैं आपकी सुविधा के लिए। ऑप्शन क्या कि ऑप्शन हम देते हैं आपको कि पाँच, एक, जीरो और चार। अब आपको बताना इसमें जो है क्या सही होगा, कौन सा ऑप्शन होगा जो इसका शेषफल बताएगा कितना होगा। पाँच बटे सात का शेषफल कितना होगा। अब आपसे अगर पूछ लिया जाए तो क्या बताएंगे आप। कुछ बच्चे जो है इसमें जीरो लगा के आएंगे, वो बहुत समझदार हैं, वो हो जाएगा उनका गलत। अब समझिए आप कैसे। अब देखिए इसको पहली बार एक आध दो बार मैं लिख के चलूंगा कि आपको ये याद हो जाए कहाँ भाज्य है, कहाँ भाजक है, कहाँ भागफल है, कहाँ शेषफल है। देखिए ये आपका क्या होता है, भाज्य, भाजक, ये क्या है भागफल, और ये क्या है आपका शेषफल। फल जो यहां पे आएगा वो आपका शेषफल होगा। ये बात आप क्लियर कर पा रहे होंगे। तो जानिए अभी इसको निकालना सीखिए कैसे। हम कहते हैं कि सात में कितनी बार ले जाएं कि वो पाँच से आ, कम हो, तो हम ये कहेंगे हम तो बार ले ही नहीं जा सकते एक भी बार, तो हम क्या कहते हैं कि हम जीरो बार ले जाते हैं, भागफल हमारा जीरो हो गया। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, जीरो बार तो जीरो, सात गुणे जीरो कितना आया जीरो, अब यहाँ पाँच आ गया, तो हमारा कितना आ गया शेषफल कितना आ गया पाँच आ गया, तो हमारा ऑप्शन ये सही हो जाएगा। और हम एक चीज़ इससे देखिए, हम क्या आपको बताना चाह रहे हैं, हम आपको ये बताना चाह रहे हैं अगर ये आपका है भाजक और ये आप क्या है आपका भाज्य, तो हमेशा के लिए ध्यान रखिए जब भाज जब भाजक जो है, भाजक भाज्य से भाज्य से बड़ा होगा, जब आपका भाजक, भाजक मतलब जिससे भाग दिया जाए, जिससे भजा जाए, तो भाज भाज्य कौन सा जिसको काटा जाना है वो अगर छोटा होगा तो हम हमेशा आपका शेषफल क्या आएगा, शेषफल आपका हमेशा आएगा भाज्य के बराबर, भाज्य के बराबर, जो कि आप देख रहे हैं यहाँ पे। यहाँ पे क्या शेषफल तो पांच ही आएगा, ठीक है, दोनों क्वेश्चन एक ही है। तो यहाँ पे हम क्या बताना चाह रहे थे कि अगर भाज्य आपका छोटा हुआ भाजक से तो आपका शेषफल क्या आएगा, शेषफल जो है वो भाज्य के इक्वल आएगा। यहां तक आप बात समझ गए होंगे। ये एक चीज बतानी थी। अब इसी में एक चीज और जानिए, इसको हम डिटेल में आगे जब रिमाइंडर पढ़ाएंगे तो और अच्छे से बताएंगे। इसमें एक चीज और देख लीजिए आप, हम कहते हैं एक तरीका तो ये हो गया क्या कि जीरो बार ले गए, हम ये कहते हैं कि जीरो बार नहीं ले गए, बार तो नहीं जा रहा है, हम कह रहे हैं एक बार हम जबरदस्ती ले जाते हैं, ले जाओ भाई आओ करके देखें, जबरदस्ती ले जाते हैं, जीरो बार जाएगा एक बार नहीं, लेकिन हम कह रहे हैं जबरदस्ती ले जाओ एक बार। लो भाई कर दिया, सात इक्कनम सात, और आपको ये पता होगा तो इसमें से घटाया जाता है, पाँच में से नीचे वाला घटाया जाता है, तो कितना आ गया आपका माइनस दो। हमारा शेषफल आ गया, शेषफल माइनस दो आ गया। शेषफल माइनस में लिखा नहीं जाता है, लेकिन अगर एक बार हम ज्यादा ले जाते हैं तो शेषफल माइनस वन आएगा, ठीक है, लेकिन लिखा नहीं जाता माइनस में, तब क्या करेंगे, यहां से आपका भाज, भाजक जो है ये सात, अगर निगेटिव में निकाल भी लिए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, भाजक में से माइनस, भाजक में इसको घटा के लिख दीजिए। कैसे कि जो अगर माइनस निगेटिव आ गया, माइनस दो आ गया, अब क्या करिए कि भाजक में से उसको minus, minus in the sense क्या होगा, तो जोड़ दिया जाएगा, क्योंकि माइनस माइनस अभी कुछ लोग होंगे कहेंगे माइनस माइनस मास्टर प्लस हो जाएगा, नहीं, सात में ऐसा समझ लीजिए कि माइनस है ना, तो जोड़ दिया जाएगा, तो कितना आ जाएगा, सात माइनस दो पाँच आ जाएगा आपका आंसर। अब देखिए आपका यहाँ भी शेषफल पाँच था, यहाँ भी पाँच था, तो हम ये कह सकते हैं अगर जबरदस्ती नेगेटिव में हम ले आ देते हैं रिमाइंडर शेषफल, तो उसको भाजक में जोड़ करके लिख दीजिए तो वो आपका शेषफल ही आएगा। बस यहाँ पे यही बताना था। बाकी इसमें आप जो है ये माइनस हम क्यों ले रहे हैं, आप इसमें एक्सपर्ट हो जाएंगे, तो एक दो क्लास चलने दीजिए, आप ये जान जाएंगे क्यों लिया गया है। मैंने सोचा बेसिक है, अभी थोड़ा बता देंगे ना तो आप थोड़ा सा एकाएक देखेंगे तो कहेंगे ये क्या है, ऐसा कुछ नहीं कहेंगे, आप सीधा सोचेंगे नहीं ये तो बताया गया था, शेषफल है, कोई बड़ी बात नहीं है, बाहर जा नहीं रहा था फिर भी हम ले गए ज़बरदस्ती करके, तो क्या आ गया, तो शेषफल माइनस में आ गया। अब शेषफल माइनस में लिखा नहीं जाता है, फिर क्या करेंगे, फिर जो है भाजक में से घटा जोड़ करके, अब जब घटाना कहेंगे तो अगर देखो बहुत लोग कहेंगे कि मास्टर कह रहा है घटाना, घटाना सात माइनस माइनस दो तो ये हो जाएगा नौ, इसीलिए जो होता है ये गलत है। तो जब माइनस में आ गया तो इसमें इसको जोड़ दो, जोड़ो क्या हो जाएगा, seven plus minus two equal to seven minus two equal to five, ठीक है, इस सेंस में हम कह रहे हैं। चलिए बाकी जो चीज़ें होंगी अभी आप, आपको बीच बीच में बताते रहेंगे। अभी जो है क्वेश्चन नंबर वन देखिए, क्वेश्चन के माध्यम से सारी थ्योरी कंप्लीट हो जाएगी। और आपको एक चीज़ और बता दें, अगर आप एक बार रिमाइंडर थ्योरम पढ़ लिए तो फिर आप पढ़ने को छोड़ दीजिए, आप फिर पढ़ाने योग्य हो जाएंगे अगर ढंग से पढ़ लिए तो। आइए पहला क्वेश्चन एक बार पढ़िए और करने का प्रयास कीजिए। क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन कह रहा है कि भाजक भागफल का 25 गुना है और शेषफल का 5 गुना है, यदि भागफल 16 हो तो भाज्य क्या होगा।
यदि भागफल 16 हो तो भाज्य क्या होगा? कुछ इसमें होंगे, क्या होंगे जानते हो, फॉर्मूले बेसिस। वही मैंने अभी जो बताया कि अभी जो फार्मूला पढ़ के आए, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेष, इसमें पुट करेंगे, यक्स की वैल्यू रखेंगे, यक्स मान के सॉल्व करेंगे, तो फिर लंबा प्रोसेस है। अब हम क्या बताना चाहते हैं, आप इसको ध्यान से सुनिए। अगर आपको भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेष फॉर्मूले से निकाल रहे हो और कंपैरिजन करिएगा, जो हम तरीका बता रहे हैं दोनों में कौन सा आसान है, आप उसी से जाइए। हम ये नहीं कहते कि हमारा एक मेथड लगा लीजिए आप, लेकिन जो सरल लगे उसको आप लगाएं जरूर। अब देखिए, ये होता है भाज्य, भाजक, ये आपका हो गया भागफल, और ये आपका आ जाएगा शेषफल, ठीक है। फल ये हम आपको बता चुके हैं, इसमें कोई दिक्कत तो है नहीं। अब क्या कह रहा है कि भाजक भागफल का 25 गुना है, जो भाजक है आपका भागफल का 25 गुना है। अच्छा भैया, आप जो हो 25 गुना हो, अच्छा। अब कह रहा है और शेषफल का 5 गुना है, शेषफल का 5 गुना कौन है? भाजक है, लो आप 5 गुने हो। बस आप तरीका समझिएगा। अब क्या कह रहा है, यदि भागफल 16 है, अब आपकी भागफल की वैल्यू दे रखी है कितना, 16, यहां तक कोई दिक्कत, ये आपको वैल्यू दे रखी है। अब भागफल आपका हो गया 16, अब भागफल के माध्यम से भागफल का 25 गुना भाजक है, तो 16 का 25 गुना करिए कितना आएगा, 16 का 25 गुना, तो 25 चौका 100 होता है, ठीक है, और उसका 4 गुना कर देंगे 400 हो जाएगा। तो 25 गुणे 16, भागफल आपको 25 दे रखा है, इसका 25 गुना भाजक है, तो 25 गुणे 16 आपका कितना आ जाएगा, 400 आ जाएगा। 25 गुणे 16 400, हमारा भागफल है 16, भाजक हम, भाजक पता हो गया 400। अब शेषफल कितना आएगा ये कैसे पता होगा? अब ये कहा है कि शेषफल जो है, शेषफल का 5 गुना भाजक है, तो उल्टा कर दीजिए, भाजक का कितना गुना शेषफल होगा, तो 400 भागे 5, 400 भागे 5, तो आठ पंचे चालीस, अस्सी हो गया। हमारा शेषफल कितना आ गया, 80 आ गया। अच्छी बात है, ये अब आप समझ गए होंगे बात को, इसमें कुछ बहुत खास नहीं है, मैंने ये आपको तरीका बता दिया लिखने का। भाज्य, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेष, ये चीज हो गई। अब आपको क्या करना है, इसमें क्वेश्चन में दे रखा है आपको कि भागफल का 25 गुना भाजक है और शेषफल का 5 गुना जो होता है भाज, भाजक है, ये हो गया। अब भागफल आपको उसमें दे रखा है 16, ठीक है। अब 16 का 25 गुना कितना होगा, 400 होगा, यहां तक कोई दिक्कत। और भाजक का शेषफल का 4 गुना 5 गुना भाजक है, तो क्या करिएगा, उल्टा कर दीजिए, तो मतलब इसका बटे पाँच जो होगा वो शेषफल होगा, 80 आ गया। अब आपका पूछा क्या है कि आप भाज्य बता दीजिए। अब यहाँ पे आप फॉर्मूला लगा दीजिए कि भाज्य बराबर भाजक, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल। ठीक है, इंग्लिश मीडियम वाले यहाँ capital D small D quadrant, फिर आपका आ जाएगा रिमाइंडर, ऐसे लिखा जाता है। ठीक है, अब देखिए आपसे पूछा क्या है, भाज्य बता दीजिए। भाज्य बराबर क्या होता है, भाजक, भाजक आपका कितना है 400 जो हमने निकाला है, भागफल कितना निकाला है 16 जो कि दिया भी गया था, और शेषफल कितना है आपका 80 जो कि हमने निकाला है। अब इसको मल्टीप्लाई करिए, सोलह सोलह चौका चौंसठ, ये हो गया छः हज़ार चार सौ प्लस अस्सी, ये कितना हो गया चौंसठ सौ अस्सी आपका आ गया आंसर। ठीक है, यहाँ तक आपको कोई समस्या होगी नहीं, आंसर नंबर बी आपका आंसर हो गया होगा। ठीक है, आ जाइए क्वेश्चन नंबर दूसरे पे। दूसरा देखिए, दूसरा एक बार दूसरा पढ़िए, क्वेश्चन क्या कह रहा है वो करने का प्रयास कीजिए, वही तरीका जो हमने अभी आपको बताया है, ठीक है, उसी मीडियम से कि दिए गए प्रश्नों में भाजक भागफल का आठ गुना है और शेषफल का चार गुना है। यदि शेषफल जो है बारह है तो भाज्य ज्ञात कर लीजिए। सेम उसी पैटर्न पे है। अब की दिया क्या गया है, इसमें दिया गया है आपका शेषफल दे दिया है, इसके पहले क्या दे रखा है आपको, भागफल दे रखा था। तो सेम पैटर्न क्या करने के पहले पहले हम लिख लेंगे क्या कि भाज्य भाग, भागफल भाजक और यहाँ क्या आएगा शेषफल, यही कह रहे हैं हम आपसे करने के लिए। अब क्या कह रहा है, यदि प्रश्न में भाजक भागफल का आठ गुना है, भागफल का कितना हो भैया तुम, आठ गुना हो, लो आठ गुना हो गए। अब शेषफल का चार गुना है, भागफल जो है शेषफल का कितना गुना है, चार गुना है, लो भैया। अब आगे बढ़िए, जो कहता जा रहा है बस क्वेश्चन में वही करते जाइए, आंसर तक आप स्मूथली पहुंच जाएंगे। यदि शेषफल आपको बारह दे रखा है, ये आपको आपकी दे रखा है, इसके पहले वाले क्वेश्चन में क्या दे रखा था, ये दे रखा था। अब क्या करेंगे, <coughs> भागफल बारह, अब जो है अगर भाजक निकालना होगा तो हमारा क्या होगा, भाजक, भाजक निकालिए, बारह चौक अड़तालीस, ये आपका हो गया भाजक, क्योंकि बारह का चार गुना करेंगे तो वही तो भाजक होगा, क्योंकि कह रहा है चार गुना है, बारह चौक अड़तालीस। और भागफल निकालना है तो भागफल का आठ गुना जो है भाजक है, तो भाजक का वन बाई एट जो होगा आपका भागफल होगा, तो आठ पंचे चालीस, आठ छह अड़तालीस, ये आपका हो गया छः। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। अब फॉर्मूला लगाइए, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेष, D equal to remainder quadrant फिर रिमाइंडर।
भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेष। अब देखिए, आपको ये पूछ रखा है, आपसे भाज्य बताइए, तो भाज्य तो पूछ ही रखा है, भागफल और भाजक का मल्टीप्लाई करिए, तो 48 eight into six plus remainder कितना है, 12। अब देखिए, अगर आप इसको यूनिट डिजिट से करना चाहिए, करना चाहते हैं, जो कि मैंने बता दिया यूनिट डिजिट क्या होती है, जाइए नहीं देखा है तो पहले जाके वो वीडियो देखें कि यूनिट डिजिट, उसको आप क्लियर कर लें। अब देखिए, एक तो होगा कि इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। हम्म तो अड़तालीस गुणे छः तो दो सौ अट्ठासी ये हो जाएगा, प्लस बारह हो जाएगा, आपका आ जाएगा तीन सौ आंसर। जैसे ऑप्शन में जो है लास्ट में जीरो एक ही में दिया गया है तीन सौ, आप देखेंगे जब तो एक ही ऑप्शन है जो तीन सौ लास्ट में यूनिट डिजिट जीरो है, तो आप यहाँ से डायरेक्ट भी कर सकते थे, जैसे इसको मल्टीप्लाई ना करना पड़ता, आपका टाइम बचता। तो आठ छंग अड़तालीस, लास्ट का आठ ये और ये इसमें दो जोड़ दिया जाता तो जीरो आ जाता। यूनिट डिजिट देख लेते जीरो किसका है, तो एक ही, एक ही ऑप्शन था जिसका जो है यूनिट डिजिट जीरो था। आप यूनिट डिजिट से भी इसको निपटा सकते हैं, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर तीसरे पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे, क्वेश्चन नंबर तीसरा एक बार पढ़िए और करने का प्रयास कीजिए। तीसरा क्वेश्चन क्या कहता है? तीसरा क्वेश्चन आपका कहता है, जब एक पूर्णांक है के, जब एक पूर्णांक है के, क्या हो गया यार, क्वेश्चन पढ़िए एक बार ये यार, हाँ देखिए क्वेश्चन पढ़िए कि जब एक पूर्णांक है के को तीन से विभाजित किया जाता है, एक कोई पूर्णांक है के उसको तीन से विभाजित किया जाता है तो शेषफल एक आता है। अच्छा, जब के प्लस वन को पाँच से विभाजित किया जाता है, जो पूर्णांक है उसमें एक जोड़ के जब पाँच से विभाजित किया जाता है तो शेषफल जो है जीरो बचता है। के का संभावित मान ज्ञात कीजिए। देखिए इसको ऑप्शन से जाना जो है ज़्यादा आसान होगा, हम आपको बताते हैं कैसे। पहले ऑप्शन जो दिया गया है उसको लिख लेते हैं, बासठ, तिरसठ, चौंसठ, पैंसठ। ऑप्शन देखिए कि बासठ, बी ऑप्शन क्या है तिरसठ, सी ऑप्शन क्या है चौंसठ और डी ऑप्शन क्या है पैंसठ। अब क्या कह रहा है कि पूर्णांक को तीन से विभाजित किया जाता है। जब ये पूर्णांक है, आपको पूर्णांक ही पूछा है कि क्या पूर्णांक है वो, पूर्णांक को जब तीन से विभाजित किया जाता है तो एक शेष बचता है। इसके पहले जो है मैंने डिविजिबिलिटी बताई है, उसमें तीन से विभाजित होने के कैसे विभाजित होगा मैंने उसमें तरीका बताया था। देखो अब इसमें देखो तीन से विभाजित कौन कौन से होने के बाद एक शेष बचता है। आप देखो यहाँ छः और दो आठ, इनका छः तो अच्छा ये भी तरीका है कि मैंने बताया था जोड़ते जाओ और जो तीन का मल्टीपल मिले उसको हटाते जाओ। हटाओ, छः आ गया हमारा तीन का मल्टीपल है, हटा दो। अब आया दो, अब दो में दो आ गया, प्लस दो, तो हमारा शेषफल कितना बच गया, दो बच गया। ये तीन से डिवाइड करने पर दो शेषफल देगा, और ये तिरसठ तो तीन, तीन दूनी छः, तीन का मल्टीपल प्लस तीन, ये भी तीन का मल्टीपल, मतलब ये रिमाइंडर जीरो देगा, और ये रिमाइंडर आपका कितना देगा, दो देगा। अब यहाँ पे आ जाइए, छः तीन से कट गया, मैंने कहा था जोड़ते जाओ और जो उसका मल्टीपल मिले तीन का और नौ में अप्लाई होता है, उसके बाद जो उसका मल्टीपल मिलता जाए उसको हटाते जाओ। ये आपको जो डिविजिबिलिटी नहीं पढ़े उसमें जाके पढ़िएगा, मैंने इसमें बहुत विस्तार से इस चीज़ को बताया है, बार बार वो चीज़ें दोहराई नहीं जा सकती हैं। अब देखिए आपका चार बचा, चार को तीन से डिवाइड करिए, तो तीन एक कम तीन बचा एक, शेषफल हमारा एक आ रहा है। हमारा ये पहला कंडीशन तो फुलफिल कर रहा है जिसमें कह रहा है कि पूर्णांक को तीन से विभाजित करने पर शेषफल एक आ रहा है। चलो एक ऑप्शन और बचा है, इसको भी देख लेते हैं। छः तीन का मल्टीपल है, अब पाँच, पाँच को तीन से डिवाइड करेंगे कितना शेषफल बचा, दो, तो रिमाइंडर जो है इसमें जो है दो आ रहा है, क्या आ रहा है, दो। चलो ये ऑप्शन हमारा गलत, ये ऑप्शन गलत, ये ऑप्शन गलत, ठीक है। अब हमारा एक ही ऑप्शन सही हो तो ऑप्शन सही यही हो जाएगा। एग्जाम में आप ऐसे ही मार्क चले आए कि ये सही हो जाएगा, अब तीन गलत हो गए तो एक तो सही ही होगा। लेकिन हम आपकी शांति के लिए बता देते हैं कि दूसरी कंडीशन जो दे रखी है कि पूर्णांक में एक जोड़ दीजिए, चौंसठ में एक और जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा, पैंसठ। अब कह रहा है ये पाँच से डिवाइड है, तो हाँ भैया पाँच से डिवाइड है, उसमें जीरो शेषफल आ रहा है, मतलब कि पाँच से पूरा पूरा डिवाइड है। तो पाँच से डिविजिबिलिटी रूल हमने क्या बताया था, लास्ट में जीरो या पाँच हो तो जीरो और पाँच है, शेषफल कितना आ जाएगा, शेषफल आपका जीरो आ जाएगा। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं, ऑप्शन से जाइए, आसानी रहेगी। आइए क्वेश्चन नंबर फोर, आपको बात ये समझ में आ गई होगी, ऐसी हम आशा कर सकते हैं। अगर नहीं आई ये बात समझ तो पहले डिविजिबिलिटी में, इसके पहले ही मैंने डिविजिबिलिटी खत्म किया है, उस पर जाइए, उसको पढ़िए, समस्या नहीं रह जाएगी। क्योंकि हर बार हर टॉपिक जो पढ़ाए गए हैं उसको रिपीट करना थोड़ा सा मुश्किल है, ठीक है, क्योंकि टाइम की भी बाउंडेशन रहती है कि इतने ही देर में कंप्लीट करना है। आइए क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है, एक बार आप पढ़िए और आप उसका प्रयास करिए कैसे आंसर हो सकता है। नहीं हो पाता प्रयास तो हम तो है ही है। चलो क्या कह रहा है कि 47 को 71 और एक अज्ञात संख्या के गुणनफल में जोड़ा जाता है तो नया नंबर भागफल 98, भागफल जो है 98 देते हुए 7 से विभाजित है। अज्ञात संख्या गुणांक है, अज्ञात संख्या का गुणांक है। चलिए ये इंपॉर्टेंट मार्क करिए क्वेश्चन, थोड़ा सा लैंग्वेज भी परेशान करेगा और इसमें जो आंसर निकालने के बाद भी कुछ लोग टिक नहीं करके आएंगे, मैं ये भी गारंटी देता हूं आपको। चलिए एक बार और पढ़िए कि 47 को 71 और एक अज्ञात संख्या के गुणनफल में जोड़ा जाता है क्या कह रहा है, जो कह रहा है वही करो खाली, कि 71 में एक एक अज्ञात संख्या मान लीजिए यक्स, मल्टीप्लाई कर दिए, उसमें कह रहा है कि इकहत्तर और एक अज्ञात संख्या के गुणनफल को किसमें जोड़ा जाता है, 47 में, प्लस सैंतालीस। अब क्या कह रहा है, ऐसा करने के बाद जो नया नंबर मिलता है भागफल जो है अट्ठानवे देते हुए जब सात से विभाजित किया जाता है, जब इसको हम सात से विभाजित करते हैं तो हमारा अट्ठानवे भागफल आता है। इतनी चीजें दे रखी हैं। अब कुछ लोग समझदार होंगे, वो कहेंगे कि साहब इसमें शेषफल नहीं दे रखा है। जब शेषफल नहीं दे रखा है तो उसको जीरो मानेंगे, ठीक है। इसमें शेषफल के जिक्र नहीं हुआ तो जीरो मानेंगे। अब क्या कह रहा है, तो अज्ञात संख्या का गुणन गुणांक बताइए। पहले अज्ञात संख्या निकाल लेते हैं, फिर गुणांक तो हम निकाल ही लेंगे, आपको बताते हैं क्या है। अब देखिए वही फॉर्मूला लगाइए, लगाइए, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेष, ठीक है। भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेष आप लगा दीजिए और रिमाइंडर, ठीक है। अब देखिए भाज्य कितना है, Seventy one x plus forty seven, भाज्य बराबर भा, भागफल गुणे भाजक, मतलब भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेष, कहने में जो है थोड़ा सा आगे पीछे हो जाए तो, लेकिन लैंग्वेज नहीं, आप देखिए उसको मेथड कैसे यूज किया जाएगा, ठीक है। 98 और यहाँ पे आ गया आपका जीरो। अब देखिए ये आपका आ गया इक्वेशन, यहाँ से आपका यक्स निकल जाएगा। यार मल्टीप्लाई और यक्स मिसमैच कर रहे हैं यार, दोनों एक जैसे लग रहे हैं। इसको मान लो वाई है आप, और यहाँ पे भी मान लो वाई, क्योंकि ये यक्स ना ये मल्टीप्लाई है और यहाँ पे यक्स, दोनों साले सॉरी दोनों जो है मैच कर रहे हैं। ये आप मान लीजिए वाई, ये तो ठीक है। अब आइए इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, किसका, इसका, तो करिए आठ सत्ते छप्पन और सात नौ तिरसठ और पाँच अड़सठ। यहाँ तो कोई दिक्कत हो नहीं मल्टीप्लाई करने में, मल्टीप्लाई खुद से करेंगे, मास्टर को परेशान नहीं करेंगे। और यहाँ पे आ गया आपका seventy one y plus forty seven. अब देखिए seventy one y equal to forty seven किधर करिए, माइनस हो जाएगा, माइनस फोर्टी सेवन, तो माइनस फोर्टी सेवन करिए यहाँ नाइन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हो गया नाइन, यहाँ था सेवन और यहाँ थ्री और यहाँ पे सिक्स, सिक्स थ्री नाइन, ठीक है। यहाँ पे आ गया आपका माइनस करने के बाद y जो है sixty three upon nine seventy one, इसको काटिए कितना आएगा, इस नौ बार जाएगा, तो हमारा आ गया नौ। लेकिन y की वैल्यू नौ तो आ गई, अब हम ऑप्शन की तरफ जब निगाह डालें तो नौ तो है ही नहीं, तो जब ऑप्शन में नौ नहीं है तो हम एक बार फिर क्वेश्चन देखेंगे, तो अज्ञात संख्या का गुणांक ज्ञात कीजिए। तो नौ तो संख्या आई है, इसके गुणांक क्या क्या हो सकते हैं, जो इससे कट, जो इसको काट सकते हो, एक हो सकता है, तीन हो सकता है, नौ हो सकता है, ठीक है। इसके गुणांक कौन कौन से, नौ के गुणांक कौन से, एक है, तीन है, नौ है, ठीक है। अब इसमें से ऑप्शन चेक कर लेंगे, एक तीन नौ में से कुछ भी होगा तो वो ऑप्शन होगा, तीनों भी हो सकते हैं। अगर इसमें से कोई भी मिल जाए आपको तो ऑप्शन जो है हमारा डी क्या कहता है कि तीन दे रखा है, तो इसका गुणांक जो है तीन हो जाएगा। करना कुछ नहीं है, जो बोला है उसको करते जाओ, फॉर्मूले में पुट करो, y की वैल्यू निकालो, वो अज्ञात संख्या है, उसका गुणांक निकालने के लिए जिस जिससे वो कटेगा वो उसके गुणांक होंगे। तो एक तीन नौ हमारा गुणांक आ गया, आंसर में तीन दिया था इसलिए हमारा तीन हो जाएगा, ठीक है। अगर मान लो ऐसे कोई बिना ऑप्शन दिए पूछता तो गुणांक पूछता कि इसके गुणांक बता दीजिए आप, तो एक तीन नौ तीनों बताते हैं हम, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, थोड़ा तेज करेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आइए देखिए क्या कहता है। एक बार पढ़िए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ और करने का प्रयास करिए। क्या कह रहा है कि दो संख्याओं का अंतर जो है 1375 है, बड़ी संख्या को छोटी संख्या से भाग देने पर भागफल 6 और शेषफल 25 है, तो सबसे छोटी संख्या बता दीजिए। देखिए पहली बात तो कह रहा है दो संख्याओं का अंतर जो है आपका 1375 है। हम कहते हैं दो संख्या हमारी है ए माइनस बी बराबर आपका आ गया तेरह सौ पचहत्तर, तेरह सौ पचहत्तर है, ठीक है। अब कह रहा है कि बड़े और छोटे की बात कर रहा है, तो मतलब हमें कहते थे कि ए हमारा बड़ा है बी से, ठीक है, ए हम बड़ा मान के चलेंगे, बी हम छोटा मान के चलेंगे। अब क्या कहता है, बड़ी संख्या को छोटी संख्या से भाग दीजिए। बड़ी संख्या हमारी क्या है ए, उसको छोटी संख्या मतलब बी से भाग दीजिए। से भाग क्या कह रहा है, छोटी संख्या से भाग देने पर भागफल छः आता है, यहाँ भागफल कितना आता है छः, और शेषफल कितना आता है पच्चीस आता है। ये वो कह रहा है। सबसे छोटी संख्या बताइए। देखिए एक इक्वेशन तो हमें यहाँ से मिल गई है, ये पहला इक्वेशन हो गया हमारा। अब दूसरी इक्वेशन यहाँ से निकालेंगे कैसे, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेष से। तो ए बराबर क्या हो जाएगा, अब अप्लाई करते रहिए। अब लिखने, अच्छा लिख लेते हैं एक बार, और नहीं तो कहेंगे कि मास्टर। भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेष। अब देखिए ये हो जाएगा ए, ये हो जाएगा बी, गुणे भागफल आपका छः, धन शेषफल कितना हो गया पच्चीस। अब हमें निकालना क्या है, निकालना है हमें छोटी संख्या, छोटी संख्या मतलब बी। तो इस इक्वेशन से अगर हम ए को गायब कर दें तो हमारा बी आ जाएगा। तो ए की वैल्यू कहाँ से पुट करेंगे, यहाँ से। दूसरी इक्वेशन हमारी ये आ गई। अब यहाँ से ए की वैल्यू इसमें पुट कर दीजिए तो क्या उतना हो जाएगा सिक्स बी, यहाँ से ए की वैल्यू है six B plus twenty five, इसको ए में पुट कर दीजिए तो six B plus twenty five equal to, equal to क्यों, अभी माइनस बी तो बी है, बराबर तेरह सौ पचहत्तर। बस, अब आप, आपको आ गया बी में एक ही इक्वेशन आ गई, अब बी की वैल्यू निकाल लीजिए, वही आपसे पूछा, छोटी संख्या बता दीजिए। चलिए यहाँ से छः में से बी गया कितना आएगा, five B plus twenty five equal to तेरह सौ पचहत्तर। फाइव बी इक्वल टू कितना होता है, पच्चीस घटा दीजिए, तेरह सौ पचहत्तर में से पच्चीस घटाएंगे कितना आएगा, साढ़े तेरह सौ, तेरह सौ पचास। बी इक्वल टू पाँच से अब डिवाइड कर दीजिए, पाँच दूनी दस और पाँच सत्ते पैंतीस और जीरो, आपका आ गया दो सौ सत्तर। दो सौ सत्तर जो है आपका क्या आ गया, छोटी संख्या आ गई। अगर आपकी अब पूछ लेता बड़ी संख्या क्या होगी तो दिक्कत तो थी नहीं, तेरह सौ पचहत्तर में से दो सौ सत्तर घटा देंगे वो हमारी छोटी वाली संख्या हो जाती। कोई दिक्कत दिक्कत नहीं है तो अब आगे बढ़ जाएंगे। क्वेश्चन नंबर, आइए अब आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन पर, थोड़ा तेज करेंगे। कुल मिला के जो है आपके चौदह पंद्रह क्वेश्चन है, सब सॉल्व कर लें जिससे आज ही। आगे वाले क्वेश्चन सरल है, मैं एक तरीका बताऊंगा उससे जो है वो क्वेश्चन बड़े आसानी से हो जाएंगे, तो चिंता करने की कोई बात नहीं है। आइए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है, एक बार क्वेश्चन नंबर सेवन आप पढ़िए और करने का प्रयास कीजिए क्वेश्चन नंबर सेवन को। देखिए, जब एक संख्या को चौदह से विभाजित किया जाता है तो आठ शेष बचता है, लेकिन जब उसी संख्या को सात से विभाजित किया जाता है तो कितना शेषफल बचेगा। अच्छा ठीक है, अच्छा इसको एक बहुत लोग बहुत तरीका बताएंगे, ये क्वेश्चन आते हैं हम ये भी बता रहे हैं, बस हमारा तरीका यूज करिएगा। पहले हम एक मेथड बताएंगे आपको, उसको आपको समझने के लिए बता रहे हैं क्योंकि इसी तरह के क्वेश्चन आते हैं। एक तरीका और होता है, इसके अलावा वो क्वेश्चन आएगा तो फंसाएगा फिर, लेकिन हमने अभी तक जितना देखा है क्वेश्चन इसी तरह से आते हैं। जैसे ये क्वेश्चन है कि जब एक संख्या को चौदह से विभाजित किया जाता है तो आठ शेष बचता है। मान लीजिए हमारा संख्या यन था और उसको किससे डिवाइड किया जा रहा है। पहले मैं एक तरीका बता रहा हूँ, पहला मेथड आपको खाली समझने के लिए, फिर आपको एक आसान सा तरीका मैं बता दूंगा जिससे आपको जाना है आगे। ठीक है, क्या कहता है कि एक संख्या है को चौदह से विभाजित किया जाता है तो आपका शेषफल आठ बचता है। तो आप ये मानिए कि चौदह से विभाजित करने पर जब आठ बचा है तो इसका मतलब क्या हुआ, कुछ आगे चौदह एक्स प्लस आठ रहा होगा, ऐसा थी कुछ फॉर्मेशन रहा होगा कि जब आठ शेष बचता है, जब इसको चौदह से डिवाइड कर देंगे तो ये चौदह वाला गुणांक तो इससे तो कट जाएगा, बचता आठ, यहाँ तो कोई दिक्कत, बचता आठ, ऐसा हो गया। ऐसा ही कुछ फॉर्मेशन रहा होगा जो कि आठ शेष बचता था चौदह से भाग देने पर। अब क्या कह रहा है कि उसी संख्या को सात से विभाजित किया जाए, तो सात से विभाजित करने के लिए हम क्या करेंगे, संख्या तो वही है, यही है ना संख्या जो चौदह से विभाजित कर रहे हैं, तब इसको सात से विभाजित कर रहे हैं, यक्स प्लस आठ बटे में सात से डिवाइड कर रहे हैं। तो देखो यहाँ पे सात दूनी चौदह, इसका गुणांक तो कट गया, इसमें शेष देने कोई मौका तो है नहीं। अब बचा क्या आठ, आठ सात को केवल आठ में डिवाइड करिए, कितना आएगा शेषफल, आठ बटे सात, एक आएगा शेषफल। बस अब इसके बाद एक तरीका बताएंगे, उसको जो है अप्लाई करिएगा। मैं इसमें बस ये बताना चाह रहा हूं कि जब क्वेश्चन आते हैं तो चौदह यक्स प्लस आठ आया, तो जो बताएगा दूसरी संख्या जब डिवाइड की जाती है तो कितना शेष बचेगा, तो इसका ये मल्टीपल हो गया, इसके गुणांक होते हैं। जैसे देखो यहाँ चौदह था तो सात दूनी चौदह, ये पूरा पूरा इससे कट जाएगा। कभी ऐसा नहीं आता है कि जैसे कि यहाँ आठ नहीं दे देगा, आठ से आठ से इसमें क्वेश्चन नहीं पूछेगा। अगर पूछ लेगा दिक्कत क्या होगी ना, फिर जो है लंबा हो जाएगा। हमेशा ऐसा आएगा कि गुणांक जो है कटेगा इससे, तो इस खाली इसका हमेशा यूज होता है। इतना आप समझ गए होंगे कि एक इसमें शेषफल कैसे आए, ये आपका तरीका हुआ। आपको जाना ऐसे नहीं है, हमेशा ध्यान रखिए कि आप कभी ऐसे नहीं जाना है। आपको जाना कैसे है कि जाना ऐसे है कि कह दिया कि जब एक संख्या को चौदह से विभाजित किया जाता है शेषफल आठ आता है, पर आप खाली शेषफल लिखो जितना वो बचा दिया है शेषफल, बाकी हमसे मतलब नहीं है। चौदह से डिवाइड किया तो शेषफल आठ आया। जब उसी संख्या को सात से डिवाइड किया जाएगा, उसके शेषफल को आप खाली शेषफल जो बचा है उसको सात से डिवाइड करके जो बचे वही आंसर होगा आपका। बस दिमाग मत लगाना, मैंने आपको मेथड बता दिया, वो खाली आपके समझने के लिए बताया है। खाली एक इसमें तरीका होता है, अगर वो आ गया तो फिर फंसा देगा आपको, लेकिन वो अभी तक मैंने वैसे क्वेश्चन देखे नहीं है, हमेशा ही इसी फॉर्मेशन में आता है क्वेश्चन, ठीक है। तो आपको पेपर क्वालिफाई करना है तो ये जो है अपने दिमाग बैठा के चलिए, जो शेषफल दिया गया है आगे से कह रहा है जिस संख्या डिवाइड करना है डायरेक्ट उसे डिवाइड करिए, तो सात में से सात से आठ को डिवाइड कर देंगे तो शेषफल कितना आएगा, शेषफल आएगा एक, वही आपसे पूछ रखा है किस कितना शेषफल आएगा, तो एक आएगा। जो आपको शेषफल दे रखा है उसको डायरेक्ट जो है अगले वाले में अप्लाई कर दीजिए। चलिए थोड़ा बहुत इसमें कम समझ में आएगा। ऐसे क्वेश्चन अब जो है लगातार सोलह नंबर तक के हैं, मिलते जुलते जो अभी तक आए हुए हैं, नहीं आए हुए हैं, जो आपके आ सकते हैं सब कुछ, इसके अलावा इससे बाहर कुछ भी नहीं। आइए क्वेश्चन नंबर एट पे चलिए। और क्वेश्चन नंबर एट जो होता है यूपीएसआई 2017 का क्वेश्चन है, यूपीएसआई एसआई 2017 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन एक बार ध्यान से पढ़िए और करने का प्रयास कीजिए। क्या कह रहा है कि जब एक संख्या को आठ से विभाजित किया जाता है तो शेषफल तीन बचता है। हमने क्या कहा, आपके अब दिमाग में क्या क्लिक करना चाहिए, जो शेषफल आया है, क्योंकि लास्ट में वो शेषफल अगर पूछता है तो बस आपके दिमाग में यही क्लिक करना चाहिए पहले वाला शेषफल कितना बचा है। फिर जब उसी संख्या को दो से विभाजित किया जाता है तो शेषफल कितना आएगा। बस अपने दिमाग में क्या मैंने बताया कि जो पहले वाले का शेषफल है उसको रखिए। पहले वाले का शेषफल कितना है, तीन है। अब क्या, क्या, क्या कह रहा है कि अगर वो दो का हो, दो से विभाजित किया जाए तो शेषफल कितना आएगा, सीधा दो से डिवाइड करिए तो आपका शेषफल कितना आ जाएगा, एक शेषफल आएगा।
बात आप समझ गए होंगे, आंसर जो है इसमें डी आपका सही हो गया। इतने लल्लू से क्वेश्चन भी आए थे, लेकिन जिसको तरीका नहीं पता है वो जो पहले वाले मीडियम पे जाएगा, पहली बात तो उसका नंबर टाइम ज़्यादा लगेगा, और सही हो कि नहीं हो तो भगवान ही जाने। चलो अब क्वेश्चन नंबर नाइन, और ये भी क्वेश्चन जो होता है क्या कह रहा है देखिए एक बार। यन एक संख्या है जिसे चौरानवे से विभाजित किया जाता है तो शेषफल चालीस बचता है। हमें ध्यान क्या रखना है एकदम कि शेषफल जो बचा है चालीस, उसी संख्या को सैंतालीस से डिवाइड किया जाए तो क्या शेषफल आएगा। शेषफल हमारा आया था चालीस, अब इसको कह रहा है सैंतालीस से डिवाइड करिए शेषफल बता दीजिए। हमने फिर बताया है कि अगर भाज्य, भाज्य ये हो गया आपका भाजक, अभी हमने शुरुआत में ही बताया है कि भाज्य जो है जब भाजक से छोटा होगा तो हमेशा शेषफल कितना आएगा, तो शेषफल उसका जो है भाजक ही होगा। तो सैंतालीस से चालीस में डिवाइड करना है, कटेगा तो है ही नहीं, भाज्य कम है भाजक से, तो हमारा शेषफल सीधा कितना आ जाएगा, फोर्टी आ जाएगा, आंसर आ जाएगा फोर्टी। फोर्टी हमारा आंसर हो जाएगा, आंसर नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक है, आज ये क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया, क्वेश्चन नंबर टेन पे आइए। अब थोड़ा तेज करेंगे क्योंकि बातें आप समझ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर टेन, एक बार क्वेश्चन नंबर टेन देखिए क्या कहता है कि एन एक संख्या है जिसे जो है सत्तावन से विभाजित किया जाता है, शेषफल जो होता है पैंतालीस आता है। जब टू एन को सत्तावन से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या आएगा। अब देखिए ये थोड़ा सा आगे पीछे कुछ नहीं करना है, सीधा लिखो शेषफल कितना बच रहा है, शेषफल फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव। अब कह रहा है कि संख्या को दो गुना कर दिया गया होता तब क्या होता, संख्या एन थी उसको टू एन करने के बाद सत्तावन से, कुछ मत करना, शेषफल को ही दो गुना कर देना आप, संख्या करने की जरूरत नहीं, शेषफल को दो गुना करो। अब जो है सत्तावन से डिवाइड करके बता दो उसको कितना शेषफल बचेगा। तो पैंतालीस दूनी नब्बे बट्टे सत्तावन कितना आ गया, भाग दीजिए सत्तावन इक्कीस सत्तावन और सत्तावन तीन साठ और नौ तैंतीस, तैंतीस जो है आपका शेषफल आ गया। कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। आपको जो शेषफल आया है वहीं से कह रहा है कि संख्या को दो गुना करिए, तो आप बस जो शेषफल को ही दो गुना कर दीजिएगा, फिर डिवाइड करके बता दीजिएगा। ठीक है, जो कहता है संख्या में करिए वो आप जो है उसको अप्लाई शेषफल में कर दीजिएगा ऐसे क्वेश्चनों में। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर इलेवन, बात आप समझ पा रहे होंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कहता है, पढ़िए एक बार। क्वेश्चन नंबर इलेवन कहता है कि एन एक संख्या है जिसे सैंतीस से विभाजित किया जाता है, शेषफल पच्चीस बचता है। जब संख्या को तीन गुना मतलब थ्री एन कर दिया जाता है तो सैंतीस से विभाजित किया जाता है तो शेषफल कितना आएगा। हमने बताया आपको, आपके दिमाग में बस एक चीज होनी चाहिए कि शेषफल कितना है, ट्वेंटी फाइव। अब कह रहा है संख्या को तीन गुना करिए, लेकिन हमने आपको क्या बताया है, संख्या को मत करिए, जो आपको शेषफल ही आया है उसका तीन गुना कर दीजिए। तो पच्चीस का तीन गुना करेंगे और किससे डिवाइड करना है? सैंतीस से डिवाइड करना है। और पच्चीस तीन पचहत्तर हो जाता है और सैंतीस से डिवाइड करिए, सैंतीस दो बार जाएगा। और सैंतीस दूनी कितना होता है? सात दूनी चौदह, तीन दूनी छः, एक सात चौहत्तर। सैंतीस दूनी चौहत्तर, तो हमारा बच कितना गया शेषफल? शेषफल एक बच गया, शेषफल हमारा एक आ गया। ठीक है, मैंने बार बार एक बात को, मैं इस बात को रिपीट कर रहा हूं कि जो आपको आ, संख्या में करने को बोले वो आप शेषफल में करिएगा। जैसे कहा गया कि संख्या को तीन गुना कर दीजिए तो क्या होगा, तो हम शेषफल को डायरेक्ट तीन गुना करके भाग लगा के हम बता देंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आ जाइए ट्वेल्व। चीज़ें एक ही पैटर्न पे चल रही हैं, क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, आप जो है जल्दी जल्दी करते जाएं और प्रैक्टिस के लिए आपके लिए ये बढ़िया रहेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कि यदि एक संख्या है 225 से विभाजित किया जाता है तो शेषफल सत्तर आता है, लेकिन जब संख्या के वर्ग को पंद्रह से विभाजित किया जाएगा शेषफल क्या आएगा? हमने एक चीज़ हमेशा बता रख बता ही दिया है कि हम शेषफल पे खाली फोकस करेंगे। शेषफल क्या है हमारा? शेषफल है आपका सत्तर। अब कह रहा है संख्या को, संख्या का वर्ग, तो हमारे हिसाब से क्या? शेषफल का वर्ग। इससे आपको तरीका, शेषफल का वर्ग कर दिया। अब किससे कह रहा है डिवाइड करने के लिए? पंद्रह से डिवाइड करने के लिए कह रहा है। लो पंद्रह। अब देखिए सात सत्ता उनचास, उनचास सौ पचास बटे पंद्रह। अब भाग दे के देख लीजिए कितना आ रहा है, फोर्टी नाइन और पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तीन पैंतालीस, पैंतालीस कर दीजिए कितना आया पाँच चार नौ और पंद्रह दूनी तीस, बचे दस और यहाँ जीरो उतारा और पंद्रह छक्का नब्बे, हमारा दस आ गया शेषफल। यही तो पूछा था ना, वो कह रहा था संख्या का वर्ग करने के बाद जो है पंद्रह से विभाजित करने पर शेषफल कितना आएगा, लेकिन हमारे दिमाग में सेट हो चुका है जो वो संख्या के लिए करे कहेगा हम उसको शेषफल में शेषफल में वो प्रक्रिया प्रोसेस करके शेषफल निकाल लेंगे। तो बस सत्तर का वर्ग कर दिया, शेषफल का पंद्रह से डिवाइड कर दिया, शेषफल निकालने के लिए भाग दे दिया, आ गया दस, कोई दिक्कत होगी नहीं। आइए क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन एक बार पढ़िए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है, क्या कहता है क्वेश्चन नंबर थर्टी। थोड़ा तेज कर रहे हैं क्योंकि अब तीन क्वेश्चन और बचे हैं, खत्म कर दिए जाए, फिर नेक्स्ट क्लास में नई चीज़ें, नई चीज़ें क्या यही है रिमाइंडर थ्योरम ही, लेकिन इसको आगे बढ़ाया जाएगा। और मैं बार बार ये बात कहता हूँ कि आप एक बार पढ़ लीजिए इसको, क्योंकि यूपी पुलिस की वैकेंसी आने वाली है, यूपीएसआई की वैकेंसी आने वाली है, जेल वार्डन की वैकेंसी आने वाली है, उसके बाद जितने भी वैकेंसी यूपी यूपी गवर्नमेंट की है या सेंट्रल गवर्नमेंट की, हर जगह इसका यूज है। और इतना ज़्यादा यूज है, अगर जो नहीं पढ़ा होगा छोड़ के आएगा, और आप जो है उसमें से बिरले होंगे जो करके आएंगे और सिलेक्शन पाएंगे अगर पढ़ लिया ढंग से तो। ठीक है, क्या कहता है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कि जब एक संख्या को जो है छत्तीस से विभाजित किया जाता है तो तेईस शेष बचता है, इस संख्या का घन बारह से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या आएगा। देखिए थोड़ा सा आपको ये टफ लग सकता है जिस तरीके से मैं बताऊंगा, लेकिन ये जब थोड़ा और दो दो चार लेक्चर होगा तो फिर आप ये खुद करने लगेंगे। देखिए कह रहा है कि तेईस उसका एक संख्या को छत्तीस से विभाजित किया जाता है तो तेईस शेष बचता है, तो इस संख्या के घन को बारह से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या होगा। तो हम कह रहा है संख्या का घन करने का, हम जो है यहीं शेषफल का ही घन कर देंगे और क्या कहेंगे कि बारह से विभाजित करो, अब शेषफल निकालो। एक तरीका ये होगा कि तेईस गुणे तेईस गुणे तेईस करके निकाल लीजिए, फिर बारह बारह से भाग दे दीजिए, उसके बाद जो शेषफल आएगा वो आंसर होगा, इसमें भी कोई गलत नहीं है। लेकिन थोड़ा सा स्मार्ट बन के हम जो शुरू में आपको बताया है उस हिसाब से करेंगे तो जल्दी हो जाएगा। अब देखिए बारह एक एक करके काट लीजिए, बारह तेईस तेईस तेईस, तो बारह एक के बारह और ग्यारह, जैसे यहाँ पे काटेंगे इसमें ग्यारह शेष बचेगा, इसमें जो होता है ग्यारह शेष बचेगा और इसमें ग्यारह शेष बचेगा। बारह को तेईस से काटेंगे ग्यारह ग्यारह ग्यारह, अब ग्यारह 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 शेष बच गया, तो ग्यारह का क्यूब कितना होता है, तेरह सौ इकतीस होता है। तेरह सौ इकतीस सौ बारह से भाग लगाएंगे, जो आएगा शेषफल वो आपका हो जाएगा। लेकिन एक तरीका मैंने अभी आपको शुरू में ही बताया कि नेगेटिव शेषफल, नेगेटिव शेषफल होता है ना कि अगर नहीं जा रहा है ज़बरदस्ती ले जाओ आप और देखो कितना नेगेटिव बचता है, उस हिसाब से करते हैं। और अगर लास्ट में आंसर नेगेटिव में आता है शेषफल तो उसको जो है भाजक से, भाजक से जोड़ करके, भाजक में जोड़ करके लिख देंगे। देखिए तो यहाँ हम ज़बरदस्ती ले जाते हैं कि बारह एक के बारह, बारह दूनी चौबीस, एक बार ज़्यादा हो गया तो यहाँ माइनस वन आ जाएगा, बारह दूनी चौबीस माइनस एक यहाँ, माइनस एक यहाँ। अब देखिए माइनस एक माइनस एक माइनस एक कितना हो गया, माइनस एक ही आ गया कि माइनस एक का क्यूब करेंगे तो माइनस एक आएगा। अब बारह से डिवाइड कर दीजिए। अब जो है देखिए शेषफल तो माइनस होता नहीं है, तो बारह है हमारा, तो हम क्या करेंगे इसमें जो है इसको जोड़ कर लिख देंगे, बारह माइनस एक बराबर ग्यारह, ये आपका आ गया शेषफल। इसमें ज़्यादा दिमाग मत लगाइए, अगर नहीं समझ में आता है तो आगे जो है इसी फॉर्म में बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे। अभी आप क्या कर सकते हैं कि तेईस गुणे तेईस गुणे तेईस करके जो वैल्यू है बारह से भाग लगा के आप उसको शेषफल निकाल सकते हैं। जिसको समझ में आ गया तो बहुत अच्छी बात है, जिसको नहीं आया है तो तीन लेक्चर बाद वो खुद मास्टर हो जाएगा, इस फॉर्म से करने लगेगा। ठीक है, अब आ जाइए आज के सेकंड लास्ट क्वेश्चन पे, देखते हैं क्या है second last question. Fourteen, question number fourteen. Question number fourteen क्या कहता है, यन एक संख्या है जिसे जब अट्ठावन से विभाजित किया जाता है तो शेषफल इक्यावन आता है। यदि इस संख्या के दो गुने को भाजक के आधे से विभाजित किया जाता है तो क्या आएगा। ठीक है, देखो हमने हमेशा कहा है क्या कि शेषफल पे, ऐसे क्वेश्चनों में शेषफल पे फोकस करना है। तो कह रहा है कि इस संख्या को दो गुने को, संख्या का दो गुना मतलब हमारे हिसाब से शेषफल का दो गुना। शेषफल कितना था 51, 51 का दो गुना। अब कह रहा है संख्या का तो दो गुना भाजक के आधे से विभाजित किया जाता है। भाजक क्या है? तो भाजक है हमारा अट्ठावन, अट्ठावन का कह रहा है आधा कर दो, अट्ठावन के भाजक के आधे। अब जो है आप इसमें कह रहा है कि शेषफल बता दीजिए, कुछ नहीं, इक्यावन गुणे दो कितना हो जाएगा, एक सौ दो बटे अट्ठावन भागे दो, दो दो चार, दो नौ अट्ठारह, उनतीस आ गया। अब उनतीस भागे एक सौ दो करिए कितना आएगा, तो उनतीस तिया कितना होता है, सतासी होता है, उनतीस तिया सतासी, क्योंकि तीस तिया नब्बे होता है, एक एक कम है तो तीन कम कर दिए सतासी। अब सतासी और कितना एक सौ दो होगा, तो सतासी ये तेरह और दो पंद्रह, भागफल आ जाएगा आपका पंद्रह, शेषफल सॉरी शेषफल आपका आ जाएगा पंद्रह। जिसको समझ नहीं आ रहा है एक सौ दो गुणे उनतीस, तीन से भाग लगाइए, ये आपका आ जाएगा सत्तासी। अब यहाँ से घटा दीजिए पंद्रह आ जाएगा आपका, ठीक है। अब ये आप करने लगिए क्योंकि बार बार इस तरीके से बताना जो है पॉसिबल नहीं है। पंद्रह आपका ये आ गया। आ जाइए आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, फिर जो है इसको आगे बढ़ाएंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Question number fifteen, question number fifteen पढ़िए और करने का प्रयास करिए। क्वेश्चन क्या कहता है कि एन एक संख्या है जिसे जब बासठ से सिक्सटी टू से विभाजित किया जाता है तो शेषफल साठ बचता है, ठीक है। यदि इस संख्या के फोर एन को भाजक के आधे से डिवाइड किया जाता है तो क्या बचेगा। तो ध्यान रखिए हमने क्या कहा है, हमेशा जो है शेषफल पे फोकस करिए। शेषफल कितना दे रखा है, साठ। अब क्या कह रहा है कि संख्या का चार गुना, तो संख्या का चार गुना मतलब शेषफल का चार गुना हमारे हिसाब से। और तरी, मैंने क्यों, मैं ऐसे क्यों कर रहा हूं, मैं आपको ये पहले ही बता चुका हूं, ठीक है। साठ गुणे चार हो गया। अब क्या और आगे कह रहा है कि भाजक के आधे, भाजक कितना है बासठ, बासठ भागे दो, भाजक का आधा कर दो। अब कह रहा है कि आप शेषफल बता दीजिए, तो कितना हो जाएगा, साठ गुणे चार, छह चौक चौबीस, और यहाँ दो तीन छः और दो एक के दो। अब जो है आप जो है दो सौ चालीस भागे में इकतीस करिए, देखिए कितना आता है, भाग लगाइए तो तीन त्रिक्का नौ और तीन सत्ते इक्कीस, देखिए इकतीस गुणे सात, तो सात एक के सात, सात त्रिक इक्कीस, दो सौ सत्रह, तीन बार ले जाइए दो सौ सत्रह आया। और उसके बाद ऐसे कर लो यार, तुम लोग काहे परेशान हो, दो सौ चालीस इकतीस, सात बार ले जाइए दो सौ सत्रह, और सत्रह और कितना चालीस कितना होगा, तेरह और तेईस, तेईस क्या है शेषफल आ गया।
ये हो गया आपका आंसर, तेईस आ गया, ठीक है। तरीका आप जान गए होंगे, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, इसलिए हमने इसको प्रैक्टिस आपको काफ़ी मात्रा में करा दिया है। बाकी जो है अब अगली क्लास में रिमाइंडर थ्योरम ही को आगे बढ़ाएंगे। बाकी जो आपको पढ़ाया जा चुका है आप उसको रिवीजन करते रहें। जो इसको जो है जिसके पास यूजफुल हो, जैसे जो प्रिपरेशन कर रहा है या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम या जो, जो इसमें ये यूज होता हो वो यूज कर रहा है, नहीं उसके पास साधन नहीं है, तो आप जो है फ्री में ही ये आपको लेक्चर प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, आप उसके पास तक भेजें, शायद उसको लाभ हो जाए। तो ठीक है, कोई अगर सजेशन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर दीजिए, और जो पीछे का हो चुका है आप उसको रिवीजन करते रहें। आगे का पढ़ें अच्छी बात है, लेकिन जो पीछे वाला वो भूलते नहीं जाएं, नहीं तो वो अंधा जो होता है, एक कहावत है ना गांव में कि अंधा जो है रस्सी बनाता रहता है, पीछे से पड़वा खाता रहता है। ऐसा ना हो कि पीछे वाला ख़त्म होता जा रहा है आगे बनाते जा रहे हो, नहीं, पीछे वाला रिवीजन करके रखना है, आगे जो है इसको स्टोर करना है। चलिए मिलते हैं तब नेक्स्ट क्लास में, इसी रिमाइंडर थ्योरम के साथ हम आगे बढ़ेंगे। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, माँ बाप की इज्जत करें।